हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो भाई सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और सर्दियों की शुरुआत के साथ ही खाने का टेस्ट भी बढ़ जाता है। और खाने में आज बना रही हूँ मैं aloo ki sabzi ग्रेवी वाली, बिना टमाटर की, सिलबट्टे पर मसाला पीस कर उसके साथ बना रही हूँ पतले पतले mkka k prathe पालक वाले। तो भाई सर्दियों में मक्का बाजरे का आटा खूब आता है और खूब भर भर के खाना चाहिए क्योंकि मोटा अनाज बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो भाई मैं आज आप सभी के साथ यही रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने आलू को छील लिया है, अच्छे से धो लिया है और आलू को मोटे मोटे पीस में इस तरीके से कट कर लूँगी। और इसके बाद मैंने प्याज को काट लिया है बिल्कुल बारीक बारीक, क्योंकि सिलबट्टे पर पीसनी है भाई तो इसलिए बारीक बारीक काटनी है। और यहाँ पर मैंने छः से सात लहसुन की कलियाँ ले ली और थोड़ा सा ले लिया है अदरक। तो चलिए भाई इसमें मसाला डाल लेते हैं। सारे मसाले इसमें डालने के बाद हम इसे सिलबट्टे पर पीस कर इसका मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने साबुत धनिया ले लिया है, साबुत धनिया को डाल दिया है प्याज में। एक साबुत लाल मिर्च ले लिया, अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो दो भी ले सकते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल दिया और थोड़ा सा डाल दिया है नमक स्वाद अनुसार, और थोड़ी सी डाल दूंगी इसमें हींग। तो ये डाल दिया हींग। अब इस मसाले को हम पीस लेंगे सिलबट्टे पर। तो देखिए भाई यहाँ पर मैंने सिलबट्टा ले लिया है, इस पर डाल दिए अपने सारे मसाले। अब थोड़ा सा डाल दूंगी इसमें पानी। आज मैं बिल्कुल गांव वाले स्टाइल में सब्जी बनाने जा रही हूँ और आप सभी भी ध्यान से देखिएगा। इस सब्जी की खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर मैं पीस रही हूँ इस तरीके से। देखिए आजकल तो हर घर में मिक्सी है, मिक्सर में मसाला फटाफट से पीस जाता है, लेकिन जो खाने का टेस्ट सिलबट्टे पर मसाला पीस कर है वो मिक्सी में नहीं है। तो अगर आपके घर में भी सिलबट्टा है तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये वाली सब्जी। तो ये देखिए लगभग मेरा मसाला तैयार हो चुका है। अभी थोड़ा सा धनिया थोड़ा मोटा है तो धनिया को पीसने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, इसीलिए अभी थोड़ा सा इस तरीके से धनिया को भी अच्छे से दरदरा करके पीस लेना है। तो अब यहाँ पर मसाला तैयार हो गया है, इसे निकाल लूँगी मैं एक कटोरी में। ये देखिए ये मसाला निकाल लिया है मैंने। अब मैंने कुकर चढ़ा दिया गैस पर और कुकर में डाल दूंगी थोड़ा सा सरसों का तेल।
तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और जब अच्छे से तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे जीरा। तो यहाँ पर मैंने जीरा डाल दिया है। जीरे को अच्छे से चटकने के बाद उसमें डाल देंगे हम अपना मसाला। जैसे ही मसाला आप चिकनाई में डालेंगे तो खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी और ये जब चिकनाई छोड़ देगा मसाला तब तक इसे अच्छे से भून लेना है। ये देखिए यहाँ पर दरदरा मसाला है ये तो बिल्कुल अलग अलग हो गया है, फटाफट से भुन जाता है, इसे भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। यहाँ पर थोड़ी सी डाल दी है मैंने कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि भाई टमाटर नहीं डाल रहे हैं तो कलर के लिए कुछ तो चाहिए, तो कश्मीरी लाल मिर्च मैंने थोड़ी सी डाल दी है कलर के लिए। जब आपके मसाले से अच्छी सी खुशबू आने लगे, चिकनाई अच्छे से छोड़ दे, तो इसमें डाल दीजिए अपने आलू। ये देखिए मसाला तैयार हो गया है। तो अब इसमें डाल देंगे हम अपने आलू। अब ये मैंने डाल दिए हैं आलू। सारे आलू डालने के बाद अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे हम पानी। पानी आप अपनी पसंद के अनुसार डालिए, जैसी सब्जी आपको पसंद है। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली खानी है तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालिए, अगर कम ग्रेवी वाली खानी है तो पानी थोड़ा सा कम डालिए। अब ये मैंने मसाले वाली कटोरी से ही डाल दिया इसमें पानी। तो ये देखिए मैंने पानी डाल दिया है, कितना अच्छा कलर सब्जी पर आया है। तो अब इसे कुकर को बंद कर देंगे। दो सीटी लगाने के बाद गैस को सिम कर देंगे और पाँच से सात मिनट के लिए सब्जी को धीमी धीमी आंच पर पकने देंगे। देखिए धीमी धीमी आंच पर पकने का सब्जी का टेस्ट अलग ही होता है। कुकर में तो सीटियाँ फटाफट से आ जाती हैं, बट उसमें सब्जी का टेस्ट वो वाला नहीं आता है। तो अब सब्जी हमारी बन गई है, गैस को बंद कर देंगे और कुकर की अच्छे तरह से गैस निकलने के बाद ढक्कन को खोलकर देखेंगे। देखिए सब्जी तैयार है। इसमें डाल देंगे हम कटा हुआ हरा धनिया। देखिए aloo ki sabzi में जब तक हरा धनिया ना डालो तो उसका टेस्ट अधूरा रहता है। अब सब्जी तैयार हो गई है। अब चलिए हम पराठों की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ मक्का का आटा। मक्का का आटा मैंने ले लिया है। तो ये देखिए ये मैंने बिल्कुल बारीक बारीक पालक काट लिया है और इसे अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद पालक को डाल देंगे मक्के के आटे में। अब इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच कसूरी मेथी। ये मैंने हाथ पर लेकर अच्छे से मसल कर इसमें डाल दिए कसूरी मेथी। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार।
तो अब इसे हम इस तरीके से पहले मथ कर देखेंगे कि कितने पानी की ज़रूरत है और अच्छे से मथने के बाद इसमें डालते रहेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी। देखिए, मक्का के आटे को बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है क्योंकि ये फूलता है और ज़्यादा टाइम अगर हो जाएगा तो फिर इसकी रोटियाँ नहीं बनेंगी, टूटनी शुरू हो जाएंगी। तो इसलिए टाइट करके इसे मथ के रख लेना है। अब देखिए, जब गांव में हाथ से रोटी बनाते थे तो सिर्फ दो दो रोटियों का ही आटा मथते थे साथ के साथ, क्योंकि हाथ से रोटी फिर उसकी बनती नहीं थी, वो आटा फूल जाता था तो वो रोटियां टूटती रहती थी। तो अब हम तो पिन्नी पर जुगाड़ लगा के रोटी बनाएंगे तो कोई दिक्कत ऐसी नहीं आएगी। तो यहाँ पर मैंने टाइट आटा लिया है और इसको इस तरीके से एक एक रोटी के आटे को अच्छे से मथ लेंगे, इसका एक इस तरीके से लोई बना लेंगे गोल। ये देखिए, अब एक पिन्नी ले लिया है, पिन्नी में थोड़ा सा लगा लेंगे घी और इस तरीके से पिन्नी के बीच में रखेंगे आटे का पेड़ा और इस तरीके से एक हाथ से पिन्नी को पकड़ लेंगे और एक हाथ से बेलन घुमाते हुए बिल्कुल पतली सी रोटी बना देंगे। देखिए, जितना पतला हम पिन्नी पर बना लेंगे ना, उतनी पतली हाथ से कभी नहीं बनेगी मक्का की रोटी। तो भाई ये वाला जुगाड़ तो बहुत ही बढ़िया है, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए कितना पतला हमारा पराठा तैयार हुआ है। अब इसे तवे पर इस तरीके से धीरे से डाल देना है। गेहूं की रोटी की तरह इसे ज़ोर से नहीं डालना है, नहीं तो ये टूट जाएगा। अब देखिए पलट कर मैंने एक तरफ से सेक दिया है। अब इस पर लगा देंगे देसी घी इस तरीके से। ये बहुत ही आसानी से पलटे से पलट जाता है, तो इसे पलटने के लिए पलटे का ही यूज करें। अब इस तरह पे घी लगा देंगे और अच्छे से सेक लेंगे। ये पराठे आलू टमाटर की सब्जी के साथ या फिर आलू की मसाले वाली सब्जी के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो भाई सर्दियों में हरी सब्जियां खूब खाइए, कभी पराठों में डालकर तो कभी साग बनाकर, किसी भी तरीके से। तो भाई ये वाली रेसिपी भी ट्राई कीजिए। और आप सभी को मेरी रेसिपी आज की कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और ये क्रिस्पी क्रिस्पी पराठे मैं अब गर्मा गर्म सर्व कर रही हूँ डिनर में। यहाँ पर aloo ki sabzi डाल दी है मैंने और ये हो गई आज की मेरी डिनर की थाली तैयार। तो चलिए अब मैं कर लेती हूँ फटाफट से डिनर। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए। Bye bye.